So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों की तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करते हैं। इस प्रकार आज हम लोग झारखंड के तीन जिला चौकीदार भर्ती की अपडेट के विषय में जानने वाले हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले एक हमारा जिला है जो कि देवघर जिला, दूसरा हमारा चतरा जिला, तीसरा हमारा गिरिडीह जिला। इन तीन जिलों के विशेष में हम लोग बात करने वाले हैं। चलिए विस्तार पूर्वक बातें करते हैं। जैसा कि देवघर जिला का यदि हम लोग बात करते हैं तो फाइनली इसका Rejection List आप लोग का जारी कर दिया गया है। देखिए ये ऑफिशियल साइट में आप लोग का प्रखंड वाइज जारी कर दिया गया है। लिंक आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस लिंक को डायरेक्ट क्लिक कीजिएगा, डायरेक्ट ऑफिशियल साइट पे आप लोग चले जाइएगा। अन्यथा क्रोम में जाने के बाद आप लोग को ये चीज़ सर्च करना है triple W dot Deoghar dot N I C dot in. Directly आप लोग का ऑफिशियल साइट चले जाइएगा, वहाँ पे प्रखंड वाइज आप लोग का एक्सेप्टेड और रिजेक्टेड लिस्ट जारी किया गया है। जिन अभ्यर्थियों का फॉर्म आप लोगों का रिजेक्ट किया गया है तो उनके लिए देख सकते हैं, प्रकाशित सूची के विरुद्ध में दावा आपत्ति प्राप्त करने हेतु अंतिम तिथि 26 सितंबर 2024 की शाम 5 बजे निर्धारित की जाती है। जिन अभ्यर्थियों को प्रकाशित सूची के विरुद्ध कोई दावा अथवा आपत्ति हो तो निर्धारित समय तिथि तक आवश्यक साक्ष्य सहित आवेदन प्रभारी पदाधिकारी जिला समान शाखा देवघर को समर्पित करेंगे। देखिए 26 सितंबर आप लोग कल जिनका भी देख लीजिएगा फॉर्म यदि रिजेक्ट हुआ है तो तुरंत आप लोग कल ही चले जाइएगा, 20 तारीख 21 तारीख प्रॉपर आपका 5-6 दिन का ये समय दिया गया है। ये देख सकते हैं देर रात जस्ट अभी थोड़ा सा आप लोगों का ये 19 तारीख को ही देर रात में ये ऑफिशियल साइट में आप लोगों को अपलोड कर दिया गया था। तो साथ ही आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे देवघर चौकीदार स्पेशल आप लोगों का बैच चलाया जा रहा है इस प्लेटफॉर्म के तहत से। और साथ ही साथ यहाँ पे बैच की बात करते हैं तो कंप्लीट यहाँ पे आप लोगों के झारखंड जी के, देवघर जी के लैंग्वेज पेपर, इसके कंप्लीट थ्योरी के नोट्स प्रोवाइड किए गए हैं। साथ में हर एक थ्योरी का वीडियो लेक्चर, वीडियो लेक्चर के बाद चैप्टर वाइज आप लोगों के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, साथ में 5 मॉक टेस्ट आप लोग को प्रोवाइड किया जा रहा है इस बैच के रिगार्डिंग। और यहाँ पे अपडेटेड क्वेश्चन करेंट जो भी रिसेंट में आपका 18-19 का भी एग्ज़ाम हुआ है, बोकारो, लातेहार, पश्चिमी सिंहभूम, इससे पहले गिरिडीह, गुमला, सिमडेगा में जो भी एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाए गए हैं तो उस पैटर्न के मुताबिक जिस सेक्शन से प्रश्न पूछा गया टॉपिक से, उन सभी प्रश्न को भी आप लोगों को यहाँ पे मॉक टेस्ट के अंतर्गत इंक्लूडेड आप लोग को देखने को मिलेंगे। तो अपडेटेड जो भी करंट का क्वेश्चन है वो सहित आप लोग को इस बैच में देखने को मिल रहे हैं। ज्वाइन कैसे होना है तो लिंक आप लोगों को एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस एप्लीकेशन को Download कीजिए, वहीं से आप जुड़ सकते हैं। यदि किसी तरह का कोई भी दिक्कत होती है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए।
चतरा जिला को लेकर के यहाँ पे वैकेंसी का जो संख्या जैसा कि पता होगा एक सौ चौवन पदों पर भर्ती निकाली गई थी। सो उसी का संख्या में यहाँ पे तीन जो संख्या है पद है वो घटा दिए गए हैं। देख सकते हैं यहाँ पे त्रुटि वो चीज़ संशोधन किया गया है। सबसे पहला नंबर पे देखते होंगे चतरा जिला अंतर्गत चौकीदार के कुल रिक्त पद एक सौ चौवन पर सीधी नियुक्ति भर्ती हेतु विज्ञापन संख्या एक चौबीस प्रकाशित किया गया था। लिपिकीय भूलवश विज्ञापन के संलग्न परिशिष्ट वन में सिमरिया अंचल अंतर्गत कुल रिक्ति चौदह के स्थान पर पंद्रह रिक्ति अंकित हो गया था। सिमरिया अंचल है उसके अंतर्गत टोटल चौदह ही पद थे, बट गलत मिस्टेक के कारण वहाँ पे पंद्रह रिक्त हो गया, तो एक यहाँ पे माइनस हमारा एक हो गया पद। दूसरा देख सकते हैं सिमरिया अंचल के बीट संख्या पाँच बटा तीन ग्राम डाडी संलग्न ग्राम एदला, ये देखिए ग्राम जो डाडी है इसके अंतर्गत एदला, बकचोमा, डाड़ी एवं टणवा अंचल के दिगवार बीट संख्या सात बड़गांव में नवनियुक्त चौकीदार कार्यरत है। यहाँ पे चौकीदार कार्यरत है, उसके बावजूद भी यहाँ पे रिक्त बीट खाली कर करके एक पद दे दिया गया, तो यहाँ पे एक माइनस हो गया। तीसरा देखिए हंटरगंज अंचल अंतर्गत बर्खास्त दिगवार का न्यायालय से पुनर्नियुक्त संबंधी आदेश प्राप्त होने के कारण दिगवार बीट संख्या वन बाय वन नवाडीह में पुनर्नियुक्त किए जाने हेतु नियुक्ति समिति की बैठक में सर्वसम्मति से लिए गए निर्णय के आलोक में उक्त तीन बीट की रिक्त को विलोपित किया जाता है। एक पद यहाँ पे आप लोग का विलोपित। तो इस प्रकार टोटल तीन पोस्ट है जो कि आप लोग का वो देखिए रद्द किया जाता है। पूर्व के विज्ञापन संख्या एक चौबीस में तीन पद घटाते हुए रिक्त संबंधित संशोधन समझा जाए एवं उक्त तीन बीट का आवेदन को रद्द समझा जाए। विज्ञापन का शेष अंश यथावत रहेगा। तो जो एक सौ चौवन पद थे वो अब एक सौ इक्यावन पदों पर ये भर्ती आगे प्रोसेस बढ़ाया जा रहा है। तो तीन जैसा कि आप लोग देखें तो वो तीन संख्या घटा दिया गया है, इसीलिए कुछ यहाँ पे देख सकते हैं इस बीट संख्या और इस बीट संख्या के अभ्यर्थियों का ये जनरल केस देखने को मिल रहा था कि शुरुआत में नोटिफिकेशन में तो इनका जिक्र किया गया था, जिक्र होने के बावजूद भी इनका फॉर्म अभी देखिएगा रिजेक्ट रिजेक्ट दिखा रहा है। तो मेन वही रीज़न है आप लोग का रिजेक्ट दिखाने का, चूँकि यहाँ पे जो वैकेंसियाँ है इसको अब समाप्त कर दिया गया है। अब हम लोग बात करते हैं गिरिडीह चौकीदार को लेकर के। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे गिरिडीह जिला अंतर्गत चौकीदार समग्र के पद पर सीधी नियुक्ति परीक्षा 2023 के ऑपरेशन and implementation को डब्ल्यू पी इतना नंबर 2024 विकास दास एवं अन्य बनाम राज्य में माननीय उच्च न्यायालय द्वारा दिनांक 11 सितंबर 2024 को आदेश पारित करते हुए अगली सुनवाई की तिथि तक के लिए स्टे कर दिया गया है। उक्त के आलोक में विज्ञापन संख्या एक 2023 चौकीदार समग्र नियुक्ति परीक्षा तेईस के ऑपरेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन को तत्काल प्रभाव में अगले आदेश तक स्थगित किया जाता है। तो जो आप लोग का जो डेट फिजिकल का जैसा कि पता होगा तेईस चौबीस को डिसाइड किया गया, अब ये अगले आदेश तक स्थगित किया जाता है, इस पर स्टे यानी कि अभी रोक लगा दिया गया है। तो जो भी अभ्यर्थी जिनका रिजल्ट में नाम आ गया था तो आप लोग इस नोटिस को देख सकते हैं और ये नोटिस फाइनली आप लोग का ऑफिशियल साइट में भी देखने को मिल जाएगा। आप इसे प्रमाण के तौर पर नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को मिल जाएगा, गिरिडीह का जिला का ऑफिशियल साइट का लिंक, आप उस लिंक में जा कर के ऑफिशियल साइट में खुद इस पीडीएफ को Download करके सूचना प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल चलिए सेशन को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। जैसे कुछ अपडेट आएगा देन निश्चिंत आप लोगों को वो चीज़ अपडेट कर दिया जाएगा।